नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है रितेश और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों आज बात एक सिरीज की नाम है पेशावर और ये आई है उल्लू एप पे दोस्तों इसको डिरेक्ट किया है जहागीर इरानी ने और कहानी है यहाँ पेशावर में हुए आतंकी हमले के बारे में जो पेशावर का आर्मी स्कूल है उस पर आतंकी हमला हुआ था जिसमें बहुत सारे बच्चे मारे गए थे उसी कहानी यहां आपको दिखती है दोस्तों देखिए उल्लू एप वैसे तो बड़ा चर्चित है लेकिन किसी गलत वजह से ही चर्चित है और मुझे लग 92 बहुत हिट हुआ फिर सायद इनको किसी ने कहा कि हम भी एक ऐसी सीरीज बना डालते हैं जो कि किसी घपले पर आधारित हो इन्होंने अब्दुलकरीम तेलगी पर एक सीरीज बना डाली जो कि बहुत ही बेकार थी और पेशावर को लेकर के इन्होंने एक सीरीज बनाई य अलाग कि पेशावर की घोषना एक देर साल पहले ही इन्होंने कर रखी थी लेकिन दोस्तों देखिए कि एक टेररिस्ट अटैक को ले करके या बच्चों की मौद को ले करके जो सेंसिटिविटी होनी चाहिए वो यहां आपको बिल्कुल ही नहीं दिखती कहानी बेकार ढंग में खुले आम घूम रहे हैं जहां था मडर कर रहे हैं लेकिन वहां कोई सुरक्षा एजनसी नहीं है स्कूल में जब हमला हो जाता है उसके बाद भी सुरक्षा एजनसीया रिस्पांड करने में इतना ज्यादा टाइम ले रही है जो हीरो है वो अपने फोर्स को इकठा करत कि वो 47 लेकर के मुकावला करने लगती है यहां कुछ भी हो रहा है जो मन चाहे वो दिखा रहे है और बहुत ही वाहिया ढंग से दिखा रहे है इस पूरी स्टोरी को इन्होंने सास बहु का ड्रामा बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी और दोस्तों देखे यह जो फिल्म य आपको कुछ भी अच्छा नहीं दिखेगा एक ही बात इसमें अच्छी है कि इसमें केवल चार एपिसोड है तीस मिनट पचीस मिनट तीस मिनट के आसपास तो यह जल्दी जल्दी से खत्म हो जाती है और सब तक आपका सिर्दान बहुत जादा बढ़ता नहीं है तो कुल कावर के बारे में आज इतने ही बात आप मेरे वीडियो को देखिए लाइक कमेंट शेयर करिए और सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा मेरे चैनल को धन्यवाद